ओके, गुड इवनिंग, नमस्कार साथियों। मैं EXam Master से आनंद आज आपके बीच आया हुआ हूं। जैसा कि आप लोग सौरभ सर के साथ जुड़े हुए हैं और सौरभ सर आपको बजट के बारे में समझा रहे हैं। हम आप आज तैयारी कर रहे हैं UPTET की, तो उत्तर प्रदेश के बारे में भी जानना बहुत ही आवश्यक है हमारे लिए, और उस आवश्यक चीजों को मैं समझाता हूं आपको। पहले तो आप ये जान लीजिए, आखिर हम लोग को ये जानना चाहिए कि हाँ, पहला बजट आपका इस उत्तर प्रदेश का इस समय किसने पेश किया। तो आप देख रहे हैं आपके उत्तर प्रदेश का बजट पेश किया है मिस्टर सुरेश कुमार खन्ना, जो आपके प्रदेश के वित्त मंत्री हैं। प्रपोज्ड बजट 2021-22 को लेके आते हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं कि आखिर इस बजट में आपको दिया क्या क्या गया है, आखिर ऐसी क्या क्या चीजें हैं, किस किस मुद्दों पे बजट में चर्चा की गई, कौन कौन से मुद्दे बजट में भूल गए, बजट में लिखना और बजट में समझाना भूल गए, उनको हम देखते हैं। तो ये आ गया हमारा दूसरा स्लाइड। देखिए, सबसे पहले किसको दिया गया है, हमारे भारत की जो ताकत है, किसान है, सबसे पहले उनको दिया गया है। तो उनको देखते हैं क्या दिया गया है। तो जैसे दिया गया है कृषि दुर्घटना, कृषि दुर्घटना इनको दिया गया है दोस्तों। तो ये हो गया कृषि दुर्घटना के लिए क्या दिया गया है, 600 करोड़ रुपए दिए गए कृषि दुर्घटना के लिए। कृषि दुर्घटना एक तरीके से बीमा के तौर पे है कि किसी भी प्रकार की दुर्घटना, जैसे ओले पड़ जाते हैं तो उनमें कृषियों को क्या दिया जाएगा। फिर आपका आता है सब्सिडाइजिंग लोन्स ऑन फार्मिंग, माने किसानी पे जो लोन दिया गया है उनमें उन लोगों को सब्सिडी दी जाएगी। और देखिए सिंचाई के लिए कितना दिया गया है, 700 करोड़ रुपए सिंचाई के लिए दिया गया है दोस्तों, 700 करोड़ रुपए। 100 करोड़ रुपए जाता है आत्मनिर्भर कृषक समन्वित योजना, और 15,000 सोलर पंप का भी इस बार 15,000 सोलर पंप भी आएंगे दोस्तों। अब देखते हैं महिलाओं के लिए क्या दिया गया है। देखिए महिलाओं के लिए क्या होता है कि हमारे देश में कहा जा रहा है महिलाएं इस समय असुरक्षित हैं कुछ, तो प्रदेश में देखिए महिलाओं के लिए क्या दिया गया है। ये आपका आ गया मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना, जिसके तहत 1200 करोड़ रुपए दिए गए हैं। एक एक डेटा को समझते चलिए, क्योंकि यूपी का डेटा है और बजट हमेशा साल भर का आंकड़ा देता है, आने वाले सालों में आखिर क्या गुजरने वाला है, आने वाले वर्षों में क्या होने वाला है, तो इसको समझते चलिए। मुख्यमंत्री सक्षम सुपोषण योजना 100 करोड़ रुपए, पुरुषोत्तम कार्यक्रम चार हजार उनचास और राष्ट्रीय पोषण अभियान में 415। ये सारी चीजें महिलाओं को दी जा रही हैं। ये गर्ल चाइल्ड के लिए 415 करोड़ रुपए दिया जाता है कि गर्ल चाइल्ड को पोषण मिल सके उनको खाने पीने के लिए। महिला समर्थ योजना सामर्थ्य के लिए दिया जाता है कि महिलाओं का सामर्थ्य कैसे साबित किया जाए। अब आते हैं हम आप जिसको कहते हैं युवा, यूथ के लिए आखिर क्या आया है। देखिए यूथ के लिए क्या आता है, यूथ हम आप हैं, हमारे लिए क्या आता है। मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना के तहत free coaching to competitive exams का एक दिया गया है, जिसका अभी पता नहीं है क्या होना है, ठीक है। फिर आता है युवा खेल विकास एवं प्रोत्साहन योजना, जिसमें आठ दशमलव पचपन करोड़ रुपए दिए जा चुके हैं। अब आपका आता है नए स्पोर्ट यूनिवर्सिटी बन रही है मेरठ में, जिसके लिए बीस करोड़ दिया गया है। इसमें दोनों चीजें नोट कर लीजिए, एक कि मेरठ में बन रही है और दिया कितना गया है बीस करोड़ रुपए। ये दोनों सवाल बहुत ही जरूरी हो सकते हैं। रूरल स्टेडियम माने ग्रामीण स्टेडियम होता है, ग्रामीण स्टेडियम के लिए पच्चीस करोड़ रुपए ग्रामीण में स्टेडियम बनने के लिए दिया गया है, ताकि खेल को प्रोत्साहन मिल सके, हमारे यहाँ के जो खिलाड़ी हैं वो आगे बढ़ सकें। युवा अधिवक्ता के लिए पांच करोड़ रुपए, अधिवक्ता माने वकील साहब के लिए, उनके चैम्बर के लिए बीस करोड़। बुक्स एंड मैगजीन्स जिनसे वह अपना डेटा निकालते हैं उनके लिए दस करोड़ रुपए दिया गया है। अब देखते हैं कि श्रमिक कल्याण में क्या जाता है। श्रमिक कल्याण माने लेबर वेलफेयर, तो आखिर लेबर के लिए क्या मिलता है। देखिए लेबर के लिए मुख्यमंत्री दुर्घटना बीमा योजना, क्योंकि आपको पता है कि सबसे अधिक दुर्घटना भारत में लेबर ही झेलते हैं। अभी कोरोना के काल में आते ही आते बताइए बड़ी दूर दूर से उत्तर प्रदेश के लोग महाराष्ट्र से आते हुए रास्ते में ही गुजर जाते हैं, उनके लिए दुर्घटना बीमा योजना है जिसके तहत बारह करोड़ रुपए दिया जा रहा है। मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना, जन आरोग्य योजना में सौ करोड़ रुपए गया है और अटल आवासीय विद्यालय में दो सौ सत्तर करोड़ रुपए गया है जो गरीबों के लिए दिया जाएगा। अब आप देखते हैं पब्लिक हेल्थ, कोरोना के समय में हेल्थ से बढ़कर कुछ नहीं है और कोरोना के समय में हम समझते हैं कि हेल्थ में देखिए आखिर क्या दिया गया है, क्योंकि केंद्र के बजट में हेल्थ के लिए बहुत कुछ दिया गया था, तो देखते हैं आखिर राज्य के बजट में हेल्थ के लिए क्या दिया गया है। कोरोना के टीकाकरण के लिए पचास करोड़ रुपए दिए गए हैं। और देखिए राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन में तिरपन सौ तिरानवे करोड़, ये सारी राशियां करोड़ में हैं क्योंकि पूरे प्रदेश की बात होती है। आयुष्मान भारत योजना में देखिए क्या दिया गया है। आयुष्मान भारत योजना में गया है तेरह सौ करोड़ रुपए, थर्टीन हंड्रेड करोड़ गए हैं आयुष्मान भारत में। और आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना, ये मुख्यमंत्री की स्वयं की बनाई हुई योजना है जिसके तहत एक सौ बयालीस करोड़ दिए गए हैं, जिसमें आपके स्वास्थ्य के लिए लगातार देखिए कितनी बड़ी राशि दी गई। प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना 320 करोड़ रुपए गया है। फिर डायग्नोस्टिक के लिए गया है, जिसमें बुनियादी ढांचा सृजित किए जाने हेतु एक हजार तिहत्तर करोड़ रुपए का दिया गया है बजट। फिर उसके बाद देखिए शहरी स्वास्थ्य एवं आरोग्य केंद्र बनाया जाना है, राज्य औषधि नियंत्रण प्रणाली और लोक स्वास्थ्य इकाई एट ब्लॉक लेवल, तो इसमें 77 करोड़ रुपए दिए गए हैं। आइए आगे समझते हैं कि मेडिकल की स्टडी करने वालों के लिए इस बजट में क्या दिया गया है। जो लोग मेडिकल की स्टडी कर रहे हैं उनके लिए क्या दिया गया है। 1950 करोड़ रुपए नए बन रहे जो मेडिकल कॉलेज हैं, जिसको 13 जिलों में, 13 अलग अलग जिलों में बनाया जा रहा है, उन कॉलेजेस के लिए 1950 करोड़ रुपया दिया जा रहा है। 175 करोड़ रुपए जाएगा medical college in Amethi and Balrampur. Amethi और बलरामपुर के जिले में बन रहे हैं दो मेडिकल कॉलेज, जिनके लिए 175 करोड़ रुपए दिया गया है। उसके बाद आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पे मेडिकल यूनिवर्सिटी बन रही है लखनऊ में, जिसके लिए 100 करोड़ रुपए का बजट प्रस्तावित हुआ है। फ्री, फिर आप देखिए free medical facility for BPL, माने गरीब लोगों के लिए फ्री मेडिकल फैसिलिटी प्रोवाइड करने के लिए 100 करोड़ रुपए इसमें दिए गए हैं। आइए आगे देखते हैं स्वच्छ भारत में क्या दिया गया है। स्वच्छ भारत अभियान जो बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है, 2 तारीख का स्वच्छ भारत मिशन आदरणीय मोदी जी ने महात्मा गांधी के जन्म दिवस के दिन जो है लॉन्च किया। महात्मा गांधी जयंती जिसको कहा जाता है, उस दिन लॉन्च किया गया 2 अक्टूबर स्वच्छ भारत। तो स्वच्छ भारत के लिए आखिर कितना दिया गया है? स्वच्छ भारत मिशन देखिए ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में बटा हुआ है। तो ग्रामीण क्षेत्र में देखिए 2031 करोड़ रुपए गया है और शहरी क्षेत्र में 1400 करोड़। इसका अंतर इसलिए इतना है कि ग्रामीण क्षेत्र में स्वच्छ भारत मिशन के तहत शौचालय बनता है और शौचालय बनाने के लिए ज्यादा मात्रा में आवश्यक पड़ता है, शौचालय बनाने के लिए ज्यादा अमाउंट लगता है। फिर शहरी में आता है 1400 करोड़ रुपए। दोनों लिखते चलिए क्योंकि स्वच्छ भारत से अक्सर सवाल अटकते रहते हैं कि आखिर हमारे प्रदेश के बजट में स्वच्छ भारत के लिए कितना पैसा दिया गया। फिर आपका आता है जल ही जीवन है, जल जीवन मिशन रूरल के लिए 15,000 करोड़ और शहरी के लिए 2000 करोड़। इसमें भी अंतर इसलिए जरूरी है कि रूरल में अभी उस मात्रा में जल का पूरे तरीके से सुचार नहीं किया जा सकता है, वहां पर सिंचाई से लेकर हर एक तरीके की चीजों के लिए जरूरत होती है जल की, मगर शहर में सिर्फ पेयजल की जरूरत होती है। फिर आपका आता है chief minister RO drinking water mission, मतलब चीफ मिनिस्टर का एक मिशन है कि अब सभी लोगों को आरओ का पानी मिला मिलेगा, मतलब स्वच्छ पानी। तो स्वच्छ पानी देने के लिए 22 करोड़ रुपए दिए गए हैं, ठीक है।
अब हम आगे देखते हैं, ये एक्सप्रेसवे बन रहा है, देश बदल रहा है, तो देश को बदलने के लिए पहले उसके बुनियादी ढांचे को बदला जाएगा। बुनियादी ढांचे को बदलने के लिए देखिए पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के लिए 1160 करोड़ रुपए पूर्वांचल एक्सप्रेसवे बन रहा है। गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे 860 करोड़ रुपए, देखिए करोड़ों में बजट रहते हैं। गंगा एक्सप्रेसवे के लिए बहत्तर सौ करोड़, सात हजार दो सौ करोड़। और बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे, ये सब बड़े बड़े नाम हैं जो आने वाले पांच सालों में हमें आपको बदलाव के तौर पे प्रदेश में दिखने वाले हैं। चौदह सौ बानवे करोड़ रुपए इसके लिए दिया गया है। तो ये तो हो गया इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर। आइए देखते हैं कि आखिर सड़क बनाने के लिए क्या दिया जा रहा है। राष्ट्र राष्ट्र में सड़क क्या होता है, ठेकेदार बनाते हैं, जल्दी जल्दी खराब हो जाती है, इसलिए फिर बनाना पड़ता है। तो नई सड़क बनाने के लिए, नई सड़क और ब्रिज बनाने के लिए बारह हजार चार सौ इकतालीस करोड़ रुपए की राशि दी गई है, जिसके तहत जिन क्षेत्रों में सड़क नहीं है वहां नई सड़कें बनाई जाएंगी, ग्रामीण क्षेत्रों में अधिकतर बनती हैं। Reconstruction of roads and bridges, मतलब जो है जो पिछली बार ठेकेदार ने बनाया था पानी के बरसात की वजह से खराब हो गई, उनके लिए फिर से चार हजार एक सौ पैंतीस करोड़ रुपए दे दिया गया कि भैया आपने खराब कर दिया फिर बना दीजिए। रूरल लिंक रोड मतलब गांव को जोड़ने वाली सड़कों के लिए छह सौ पंचानवे करोड़ जोड़ना जरूरी है, गांव को शहरों से जोड़ेंगे तभी लोगों का विकास अच्छे से होता रहेगा। और हम देख रहे हैं इस समय रेलवे ओवरब्रिज का काम बहुत ही तेजी से हर एक जिले में हो रहा है कि रेलवे का ओवरब्रिज और अंडरपास बनता है, और इसके लिए भी एक बहुत ही बेहतरीन राशि ग्यारह सौ बानवे करोड़ रुपए की दी गई है। आइए देखते हैं श्री राम मंदिर अयोध्या जी के लिए क्या आया है। श्री राम मंदिर अयोध्या जी के लिए देखिए इस पूरे बजट में मंदिर का पहले ढांचा देख लीजिए। मंदिर का ढांचा बन चुका है। इस ढांचे को निर्माण करने के लिए आखिर बजट कई तरीके से दिए जा रहे हैं। देखते हैं कि यूपी सरकार ने राम मंदिर के लिए क्या दिया है। यूपी सरकार ने देखिए क्या दिया है। यूपी सरकार ने दिया है 101 करोड़, मतलब बहुत ही शुभ राशि 101 करोड़ दिया गया है। अयोध्या का एयरपोर्ट जो बन रहा है, क्योंकि राम मंदिर बनेगा तो पर्यटक आएंगे, पर्यटक आएंगे तो उनके लिए एयरपोर्ट होना जरूरी है। और प्रधानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री सभी लोग आते जाते रहेंगे तो हवाई जहाज से ही आएंगे, इसलिए एयरपोर्ट बन रहा है जिसके लिए 101 करोड़ दिया गया है। न्यू एयरपोर्ट जिसका नाम रहेगा मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम एयरपोर्ट अयोध्या।
मतलब इसका नाम याद रखिएगा क्योंकि ये पूछा जा सकता है कि जो नया आपका एयरपोर्ट अयोध्या में बनाया गया है उस एयरपोर्ट का नाम क्या है, what is the name of the airport being constructed in Ayodhya. फिर आपका आएगा 140 करोड़ रुपए दिया गया है डेवलपमेंट ऑफ अयोध्या नगरी। अयोध्या नगरी डेवलपमेंट का मतलब समझिए कि एक पर्यटन स्थल बन रहा है, तो पर्यटन स्थल में सड़क से लेकर हर एक चीज सुसज्जित होनी चाहिए। वहां आज आने वाले लोग हो सकता है अलग-अलग देशों से आएंगे, तो हमारे देश की अच्छी इमेज बनाने के लिए ये अमाउंट दिया गया है। ठीक है, आइए अब देखते हैं ये अमाउंट के बाद हमारे पास है अदर प्रोजेक्ट। अदर प्रोजेक्ट में क्या-क्या दिया गया है। अन्य प्रोजेक्ट मतलब कि कुछ अन्य चीजें जो उस हेडिंग से नहीं थी। देखिए 100 करोड़ रुपए गोरखपुर बाबा जी के खुद के क्षेत्र में दिया गया है रेल प्रोजेक्ट, और वाराणसी एंड गोरखपुर है, मतलब पीएम मोदी जी का क्षेत्र और सीएम योगी जी के क्षेत्र के लिए 100 करोड़ रुपए मेट्रो रेल के लिए दिया गया है। One district one product scheme 250 crore रुपए, ये पढ़िए, ये लिखा है एमएसएमई, मतलब इसका मतलब ये समझिए कि जो है मीडियम, मतलब micro small and medium enterprises के लिए ये एक डिपार्टमेंट होता है जो नए नए बिजनेस को उभारने के लिए बनाया जाता है, जिसमें नए व्यवसाय के लिए कुछ ना कुछ दिया जाता है कि आप व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं तो लोन के तौर पे यह पैसा हमसे ले सकते हैं। तो हमें आपको समझना यह है कि ये 250 करोड़ रुपए का क्या होगा। इस स्कीम का मतलब समझ लीजिए, इस स्कीम का मतलब है एक जिला और एक उत्पाद। मतलब इस स्कीम में यह है कि हर जिले से एक अलग प्रोडक्ट होना चाहिए जिसका स्पेशलाइजेशन हो, एक उत्पाद कुछ ना कुछ आपके यहाँ से होना चाहिए। और अगर आप कोई नया उत्पाद अपने जिले में शुरू करते हैं तो आपको राशि इस एमएसएमई डिपार्टमेंट के जरिए मिलेगी शुरुआत करने के लिए। ठीक है, फिर आते हैं मुख्यमंत्री की जो है यूथ के लिए, जिसको कहते हैं कि स्वरोजगार योजना, जिसमें कहते हैं कि रोजगार नहीं देंगे, आप स्वयं से रोजगार कमाइए। तो खुद से रोजगार कमाने के लिए चीफ मिनिस्टर ने 100 करोड़ रुपए दे दिए हैं कि अपने से रोजगार कमाने के लिए कोई भी व्यवसाय शुरू करना है तो इस योजना के तहत ले सकते हैं, जिसमें स्किल डेवलपमेंट सेंटर वगैरह आपके जिलों में खुल चुके हैं। फिर आता है देखिए मिड डे मील के लिए कितना दिया गया, 3406 करोड़ रुपए मिड डे मील में जाता है। और देखिए समग्र शिक्षा अभियान, शिक्षा अभियान के लिए 18,172 करोड़ रुपए, काश ये पैसा पूरा खर्च हो जाए तो देश वाकई शिक्षित हो जाए। 200 करोड़ रुपए जाता है आपके स्टेट के कॉलेजेस के लिए। स्टेट के कॉलेजेस का मतलब आपका हो गया कि आपके जिले में जो भी कॉलेज हैं उनके लिए 200 करोड़ रुपए जाता है। अब आइए देखते हैं कंक्लूजन की तरफ चलते हैं कि आखिर प्रदेश में कहा जाता है टूरिज्म बहुत ही अच्छा है। देखिए कुछ तस्वीरें भी मैंने लगा दी हैं उत्तर प्रदेश टूरिज्म की। ये तस्वीर उत्तर प्रदेश टूरिज्म का लोगो है, जिसमें बताया जाता है कि उत्तर प्रदेश के जो है टूरिज्म को कैसे बढ़ावा दिया जाए, यहाँ के पर्यटन को कैसे बढ़ावा दिया जाए। तो उसको बढ़ावा देने के लिए अयोध्या नगरी को बसाया जा रहा है, जिसमें हंड्रेड करोड़ रुपीस गए हैं। मतलब अयोध्या नगरी एक नया टूरिज्म स्पॉट हो सकता है आने वाले समय में। बनारस के लिए सौ करोड़ गया है। बनारस तो मान लीजिए टूरिज्म स्पॉट पहले से ही है और उतना ही खूबसूरत जगह है, कभी घूमिए जाके। मुख्यमंत्री टूरिज्म पॉइंट्स, मतलब चीफ मिनिस्टर का जो है टूरिज्म केंद्र बनाया जाएगा, जिसमें 200 करोड़ रुपए जाएंगे। ये टूरिज्म केंद्र क्या होता है, कुछ म्यूजियम्स बनते हैं, कुछ अलग-अलग जगह जहां पे छोटे-छोटे टूरिज्म होते हैं, जैसे सीतामढ़ी वगैरह हो गया, वहां के लिए छोटा-छोटा अमाउंट जाता है कि इनकी खूबसूरती को बरकरार रखा जाए। और आपके चित्रकूट में भी 30 करोड़ रुपए गया है। चित्रकूट उत्तर प्रदेश का बहुत ही नामी समझ लीजिए एक क्षेत्र है जहां टूरिज्म बहुत ही मायने रखता है, तो उस क्षेत्र के लिए भी आपको 30 करोड़ रुपए दिया गया है। तो ये आंकड़े थे जिनको हमें आपको समझना था। इन आंकड़ों में कई जगह फैक्ट लिखे हैं, कई जगह कुछ चीजों की मीनिंग समझाई गई है। और यह मीनिंग किस लिए जरूरी है, या इसलिए जरूरी है क्योंकि आने वाले एग्जाम में आप उत्तर प्रदेश के किसी भी एग्जाम में बैठ रहे हैं तो जाहिर सी बात है जिला आपका, आपका प्रदेश उत्तर प्रदेश है, तो उत्तर प्रदेश से सवाल आने लाजमी है। तो अगर उत्तर प्रदेश से सवाल आते हैं तो यह बजट समझ लीजिए करंट अफेयर्स के तौर पे एक साल का करंट अफेयर्स इसको कहा जा सकता है। आने वाले साल भर में जितनी भी वैकेंसीज रहेंगी हर जगह इस बजट से आने वाले फैक्ट की भरमार रहेगी। आपसे पूछा जाएगा कि किस जगह पे कितना पैसा गया है, इसका मतलब क्या है, एयरपोर्ट का नाम क्यों रखा गया है, क्या रखा गया है, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के नाम से एयरपोर्ट रखा गया है, उसके लिए कितना पैसा गया है, 101 करोड़ रुपीस गया है। तो ये सारे डेटा को आपको हमें समझना पड़ेगा। ठीक है, धन्यवाद।